जहां एक तरफ पश्चिम बंगाल में उपचुनाव के लिए voting और झारखंड में पहले चरण की होने वाली है voting और उससे पहले ही अवैध घुसपैठिए, अवैध बांग्लादेशियों के ऊपर आज सवेरे से ही जो है वो बड़ी कार्रवाई की जा रही है ED के द्वारा। आपके लिए बता दें कि जहां एक तरफ ED की छापेमारी से लगातार विपक्ष की आ रही है बौखलाहट सामने, क्योंकि झारखंड और बंगाल में जिस तरीके से अवैध रूप से लगातार बसते जा रहे हैं बांग्लादेशी और इस मुद्दे पर अब ED लगातार कर रही है छानबीन। सत्रह जगहों पर की गई थी छापेमारी और इस दौरान ही ED ने तमाम ऐसी चीजें बरामद की हैं जिनसे अब उठने लगा है सवाल कि आखिरकार कौन है वो लोग जो इन अवैध बांग्लादेशियों को घुसा रहे हैं देश में और करा रहे हैं घुसपैठ। जी हां, दरअसल आपके लिए बता दें कि आज ED ने जिस तरीके से सत्रह जगहों पर सवेरे से ही छापेमारी करना शुरू की और अब ED ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स के द्वारा यह जानकारी दी है कि इन सत्रह जगहों पर जो छापेमारी की गई है आखिरकार क्या-क्या लगा है ED के हाथ। ED ने रांची और बांग्लादेश के घुसपैठ संबंध में झारखंड और पश्चिम बंगाल में पीएमएलए दो हज़ार दो के तहत जो है वो सत्रह स्थानों पर आज सवेरे छापेमारी की है और अभी तक ED के हाथ जो है वो फर्जी आधार, जाली पासपोर्ट, अवैध हथियार, अचल संपत्ति के दस्तावेज और नकदी और आभूषण और प्रिंटिंग पेपर। इसी के साथ आपके लिए बता दें कि प्रिंटिंग मशीन और आधार जाली बनाने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले प्रोफार्म भी, तमाम चीजें जो हैं यानी कि आपत्तिजनक चीजें जो हैं वो आज ED के हाथे हाथ लगी हैं, जिसके बाद ED के हाथ जो हैं वो और भी ज्यादा मजबूत हो चुके हैं, क्योंकि जिस तरीके से ये तमाम चीजें जो आपत्तिजनक चीजें आज ED के हाथ लगी हैं, इसके आधार पर और भी तमाम जगहों पर ED आने वाले दिनों पर जो है वो छापेमारी करेगी, क्योंकि अभी भी तलाश जारी है, क्योंकि देश में लगातार बढ़ता जा रहा है अवैध बांग्लादेशियों का ये प्रकोप, जिस पर अब नकेल कसने की तैयारी कर ली है ED के द्वारा। और आपके लिए बता दें कि ये अहम इसीलिए भी है ED की जो आज सवेरे से कार्रवाई चल रही है, क्योंकि जहां एक तरफ ED इस तरीके से आपत्तिजनक चीजें जो हैं वो छापेमारी के दौरान बरामद कर रही है और जब्त कर रही है, वो भी ऐसे राज्यों से जहां कल होने वाली है voting. और ये चीज तो आप जानते ही हैं कि किस तरीके से कुछ राजनीतिक पार्टियां अपने फायदे के लिए इन बांग्लादेशी घुसपैठियों के लिए देश में जो है वो घुसपैठ करा रही हैं। और यही एक बड़ा कारण है कि इन तमाम घुसपैठियों के जहां पे, इन तमाम बांग्लादेशियों के जहां घर या फिर तमाम जगहों पर जो आज छापेमारी की गई है, वहां से नकली पासपोर्ट के साथ साथ नकली आधार कार्ड भी जो है वो ED को आज बरामद हुआ है। और आपके लिए बता दें कि ये दोनों ही राज्य ऐसे हैं जहां पर लगातार बांग्लादेशियों की जो अवैध घुसपैठ है वो काफी ज्यादा देखी गई है, चाहे फिर वो झारखंड हो या फिर वो बात अगर झारखंड की की जाए तो झारखंड में भी काफी ज्यादा जो है वो अवैध बांग्लादेशी घुस यानी कि घुस चुके हैं, जिसकी कई बार रिपोर्टें भी सामने आई है। और इसी मुद्दे पर लगातार भारतीय जनता पार्टी भी सवाल उठा चुकी है। और अब बात करते हैं कि voting से पहले ही आज एक तरफ तो ED ने ये छापेमारी की है, जिसको लेकर कई नेताओं की प्रतिक्रिया सामने आई और उन्होंने सवाल उठाए कि आज किस तरीके से ED जो है वो छापेमारी कर रही है, कहीं ना कहीं चुनावों को प्रभाव किया जा रहा है, सरकार को यानी कि जो मौजूदा पार्टी है, मौजूदा सरकार है, उसे दबाने का प्रयास किया जा रहा है, उस पर एलिगेशन लगाए जा रहे हैं। पर आज उस तरीके से तमाम चीजें ED के द्वारा बरामद की जा रही हैं। अब ये सवाल उन लोगों के ऊपर उठने लगा है कि आखिरकार घुसपैठिए बांग्लादेशियों से इतनी ज्यादा मोहब्बत क्यों है, इतना ज्यादा प्यार क्यों है कि ED की कार्रवाई को लेकर ही उठाए जाते हैं सवाल। और आपके लिए बता दें कि जहां एक तरफ आज यानी कि ये जो बांग्लादेशी घुसपैठियों को लेकर जो आज छानबीन की गई, छापेमारी की गई, ये सिर्फ घुसपैठ के मामले को लेकर छानबीन नहीं की गई, छापेमारी नहीं की गई, बल्कि मनी लाउंड्रिंग का मामला भी इसमें शामिल था। और इसीलिए जो है वो आज ED के द्वारा यानी कि प्रवर्तन निदेशालय के द्वारा ये छापेमारी की गई। और इसी के साथ देखिए बांग्लादेशी नागरिकों के अवैध घुसपैठ से भी ये मामला जुड़ा हुआ है, क्योंकि झारखंड में आज ये पहली बार नहीं है जब ED ने इस तरीके से एक्शन लिया हो। इससे पहले भी कई बार जो है वो ED ने झारखंड और पश्चिम बंगाल में इसी तरीके से रेड की है, इसी तरीके से छापेमारी की है। और आपके लिए बता दें कि जहां एक तरफ तो ये मामला यानी कि झारखंड में जो है वो काफी ज्यादा बांग्लादेशियों का मुद्दा जो है वो पहले ही गरमाया हुआ है। झारखंड में चुनावों के दौरान BJP ने बांग्लादेशी घुसपैठ का मुद्दा जो है वो जोर शोर से उठाया है और खुद प्रधानमंत्री Narendra Modi, गृह मंत्री Amit Shah मुद्दा उठाया है। और इसी के साथ हेमंत सोरेन की सरकार पर जो है वो आरोप भी लग चुके हैं कि उन्होंने ही यानी कि हेमंत सोरेन की जो जेएमएम के तरफ से मुख्यमंत्री हैं, Congress का अलायंस है, इन लोगों ने कहीं ना कहीं झारखंड में जो है वो घुसपैठ को बढ़ावा दिया है और ये आरोप भारतीय जनता पार्टी के नेता जो हैं वो कई बार लगा चुके हैं और उन्होंने ये भी आरोप लगाया है कि घुसपैठियों को जो मौजूदा सरकार है वो लगातार आदिवासी इलाकों में जो है वो घुसा रही है, बसा रही है और वहां जनसंख्या जो है वो बढ़ाई जा रही है सिर्फ और सिर्फ वोट बैंक के चलते। और आपके लिए बता दें कि मामला गंभीर इसीलिए भी है, देखिए एक तरफ घुसपैठ का मामला है, दूसरी तरफ मनी लाउंड्रिंग का मामला है और तीसरी तरफ इसमें एक और एंगल निकलकर सामने आया है और वो है देह व्यापार से। जी हां, देह व्यापार का मामला भी जो है वो जुड़ा हुआ है और इस पूरे मामले पर पहले भी एफआईआर जो है वो दर्ज हो चुकी है और ये एफआईआर जो है वो झारखंड की यानी कि रांची की पुलिस ने इसी साल में दर्ज की थी। रांची पुलिस ने इसी साल जून में बरियातू थाना के क्षेत्र और यानी कि हिल रोड पे जो है वो बाली रिजॉर्ट से तीन संदिग्ध बांग्लादेशी युवतियों को गिरफ्तार किया था और इसी से पता चलता है कि किस तरीके से एक तरफ घुसपैठ की जा रही है, मनी लाउंड्रिंग की जा रही है, तो वहीं दूसरी तरफ बांग्लादेशी महिलाओं को यहां झारखंड और पश्चिम बंगाल में लाकर जो है वो देह व्यापार भी किया जा रहा है। और इसीलिए इन तमाम मुद्दों को देखते हुए जो है वो अलग-अलग एंगल से जांच भी अब ED और इसके अलावा अन्य एजेंसी करेंगी, क्योंकि जिस तरीके से आज जो तमाम चीजें सामने आई हैं, आज जो चीजें ED के हाथ लगी हैं वो काफी बड़ा सबूत है और किस ओर इशारा कर रही हैं इस पर भी जांच जो है वो लगातार अब ED के द्वारा आगे की की जा रही है। खैर, इन तमाम चीजों का जो है वो एक खासा इंपैक्ट जो है वो कल की वोटिंग पर पड़ेगा। जिस तरीके से मौजूदा सरकार के होते हुए लगातार जो है वो यानी कि घुसपैठ जो है वो बढ़ी है और कहीं ना कहीं बांग्लादेशी घुसपैठियों को जगह देने का काम किया जा रहा है और किन लोगों के द्वारा किया जा रहा है इस बात से भी जल्द ही खुलासा होगा, क्योंकि जिस तरीके से छापेमारी के द्वारा तमाम चीजें हाथ आ रही हैं वैसे ही वो लोग भी एक दिन एजेंसी के हाथ लगेंगे जो इन लोगों को भारत में या फिर इन राज्यों में बसाने का काम कर रहे हैं। खैर, इस पूरे मामले पर अब आपकी भी जो राय हो आप भी हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।